Atul auto के शेयर्स market में काफी ज्यादा ट्रेंडिंग में आ चुके हैं सेवन टू टेन डेज में, और बहुत सारे लोगों ने मुझसे ये पूछा है कि atul auto के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करना है कि नहीं करना है, क्योंकि हाल ही में विजय केडिया सर ने atul auto के शेयर्स को लेकर ये कहा है कि आने वाले टाइम पीरियड में atul auto बन जाएंगे इंडिया के टेस्ला। मतलब विजय केडिया सर के हिसाब से आने वाले टाइम पीरियड में atul auto के शेयर्स काफी ज्यादा बूम करने वाले हैं। तो सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर यह है कि क्या आपको atul auto के शेयर्स में अभी इन्वेस्टमेंट करना है और आखिर कंपनी के फंडामेंटल्स क्या कहते हैं, जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो सबसे पहले चलते हैं हमेशा की तरह हमारी कंप्यूटर की स्क्रीन पर और मैं ओपन करता हूं टिकर टेप की वेबसाइट को। जैसे कि आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं कि इस कंपनी के शेयर्स ने एक दिन में 0.15% की ग्रोथ दिखाई है। वहीं पर एक हफ्ते में इस कंपनी ने 13.51% के रिटर्न्स दिए हैं। अगर एक महीने की बात की जाए तो एक महीने में इस कंपनी ने अपने इन्वेस्टर्स को 36% के रिटर्न्स दिए हैं। एक साल में 73% के रिटर्न्स हैं। लेकिन अगर आप पांच साल की परफॉर्मेंस को देखेंगे तो कंपनी के शेयर्स 55% से गिर चुके हैं। एक साल की परफॉर्मेंस को और तीन साल की परफॉर्मेंस को देखकर बहुत सारे लोगों को लगता है कि यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। इंडिया के बड़े इन्वेस्टर ने अपने स्टेटमेंट को शेयर किया है तो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना वर्थ है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है और इसके पीछे का रीजन क्या है आपको कंपनी के फंडामेंटल से पता चल जाएगा। हमेशा की तरह सबसे पहले हम लोग इस कंपनी के फंडामेंटल्स में चेक करेंगे कंपनी के इनकम स्टेटमेंट को। यहाँ पर आप दो तरीके से चेक कर सकते हैं, क्वार्टरली बेसिस पर और एनुअली बेसिस पर। मैं प्रीफर करता हूँ एनुअल बेसिस पर। जैसे स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो कंपनी का नेट इंडस्ट्री की जो रेवेन्यू की ग्रोथ है वो डे बाय डे इंक्रीज होते जा रही है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि atul auto की जो इंडस्ट्री की ग्रोथ है वो माइनस नाइन परसेंट की है, वहीं पर atul auto की जो रेवेन्यू की ग्रोथ है वो है माइनस सेवन परसेंट की। इंडस्ट्री के मुकाबले atul auto के शेयर्स के रिटर्न जो है वो काफी अच्छे हैं, रेवेन्यू काफी अच्छे से जनरेट कर रहा है। लेकिन यहाँ पर पॉइंट ये है कि इस कंपनी की जो रेवेन्यू है वो नेगेटिव में है। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर देखने को मिलती है कि जो कंपनी का मार्केट शेयर है वो इंक्रीज हुआ है 82% से 92% तक, मतलब सीधे 10% का डिफरेंस, वो भी पिछले पांच सालों में। जैसे कि आप यहाँ पर कंपनी के रेवेन्यू को देख सकते हैं कि कंपनी का टोटल रेवेन्यू जो है वो फाइनेंशियल ईयर 2020 में 628 करोड़ का था। इसके बाद फाइनेंशियल ईयर 2021 में हुआ 297 करोड़ का। लेकिन वहीं पर अगर फाइनेंशियल ईयर 2022 की बात की जाए तो यहाँ पर 318 करोड़ का नोट किया गया है। मतलब पिछले एक साल में इस कंपनी की जो रेवेन्यूज है वो काफी ज्यादा इंक्रीज हुए हैं। सेम ट्रेंड हम लोगों को दिखाई दिया है कंपनी की नेट इनकम में, और अगर आप कंपनी की इस नेट इनकम को ऑब्जर्व करेंगे तो यहाँ पर आपको माइनस में फिगर दिखाई देंगे। साल 2021 में इस कंपनी को माइनस एट पॉइंट वन एट का नेट इनकम हुआ है, जो कि लॉस है। और करंटली फाइनेंशियल ईयर 2022 में इस कंपनी के लॉस काफी ज्यादा इंक्रीज हुए हैं। इसके अलावा सेकंड इंपॉर्टेंट चीज है इस कंपनी की बैलेंस शीट। जैसे कि इस कंपनी की बैलेंस शीट से हम लोगों को क्लियर पता चलता है कि यहाँ पर कंपनी का जो डेट टू इक्विटी रेशियो है वो इंडस्ट्रीज के मुकाबले काफी कम है। तो ये चीज तो पॉजिटिव है कि इंडस्ट्री का जो डेट टू इक्विटी रेशियो है वो 21% का है और atul auto का डेट टू इक्विटी रेशियो है 11% का। देखो, अगर आप किसी भी ऐसी कंपनी के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करते हो जिसका डेट टू इक्विटी रेशियो कम होता है तो यहाँ पर आपको फ्यूचर में ज्यादा ग्रोथ दिखाई देती है, क्योंकि कंपनी के पास डेट कम होने की वजह से कंपनी का जो इनकम है वो टोटली इन्वेस्टर्स को मिलती है। तो यहाँ पर कंपनी की इनकम में से कुछ भी माइनस नहीं होता है। अब सेकंड इंपॉर्टेंट चीज है कंपनी का करंट रेशियो। अगर आप लोग पिछले पांच सालों में इस कंपनी के करंट रेशियो को ऑब्जर्व करेंगे तो इस कंपनी का करंट रेशियो गिरते ही जा रहा है। पांच साल पहले इस कंपनी का करंट रेशियो था 8% का। वहीं पर पांच साल बाद इस कंपनी का जो करंट रेशियो है वो 184% का है, मतलब अराउंड 16% गिर चुका है। किसी भी कंपनी के करंट रेशियो के गिरने का मतलब होता है कि उस कंपनी की जो परफॉर्मेंस है वो आने वाले टाइम पीरियड में गिरने वाली है, क्योंकि करंट रेशियो का मतलब ही होता है कि कंपनी के पास वर्किंग कैपिटल कितना है। अगर किसी भी कंपनी का वर्किंग कैपिटल गिरते जाता है तो इसका मतलब यह है कि कंपनी को फ्यूचर में प्रॉफिट्स कम होंगे। इसके बाद अब हम चलते हैं कंपनी के कैश फ्लो स्टेटमेंट पर। जैसे कि आप atul auto के कैश फ्लो स्टेटमेंट को देख सकते हैं कि यहाँ पर नेट चेंज इन कैश जो है वो बहुत ही ज्यादा फ्लक्चुएट हो रहा है। पहले माइनस में है, उसके बाद फिर माइनस में है, उसके बाद फिर माइनस में है और सिर्फ और सिर्फ फाइनेंशियल ईयर 2021 में इस चीज को पॉजिटिव में देखा गया है। और सेम चीज का ट्रेंड दिखाई दे रहा है कंपनी के चेंज इन वर्किंग कैपिटल में, कंपनी के कैपिटल एक्सपेंडिचर में, और इसी के साथ साथ अगर कंपनी के फ्री कैश फ्लो की बात की जाए तो इस कंपनी का फ्री कैश फ्लो भी नेगेटिव में है और नेगेटिव में होकर भी बहुत ज्यादा है, माइनस वन सेवेंटी सिक्स का। अगर करंटली आप इस कंपनी के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको लॉसेस होने के बहुत ही ज्यादा चांस हैं। तो जितना दूर रहोगे उतना ज्यादा अच्छा रहेगा। इसके पीछे का रीजन क्या है ये मैं आपको कंपनी के प्रमोटर की होल्डिंग को दिखाते हुए बताऊंगा, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं कि कंपनी की वैल्यूएशंस किस तरीके से काम कर रही हैं। सबसे पहले बात करते हैं atul auto के पीई रेशियो के बारे में। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि दोनों कंपनीज के कंपैरिजन में atul auto का जो पीई रेशियो है वो नेगेटिव में है, जो कि काफी अच्छी बात हो सकती है। लेकिन वहीं पर अगर वोलेटिलिटी की बात की जाए, कंपनी के शेयर्स में Trading वॉल्यूम की बात की जाए तो atul auto का जो Trading वॉल्यूम है वो ज्यादा है। अगर यहाँ पर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हो सकता है कि ये प्राइस जो है वो फ्लक्चुएटेड हो या प्राइस जो है आपको बहुत ही ज्यादा महंगी मिले, क्योंकि करंटली market में ट्रेंडिंग में शेयर चल रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि आपको बहुत ज्यादा महंगे पड़ेंगे या इस कंपनी के शेयर्स की वैल्यू भी इसी ट्रेंड की वजह से ही बढ़ चुकी होगी। और सबसे खास बात, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कंपनी के होल्डिंग पैटर्न को, अगर आप कंपनी के होल्डिंग पैटर्न को ध्यान से देखेंगे तो 52% के शेयर्स प्रमोटर्स के पास हैं, लेकिन 46% के शेयर्स इन्वेस्टर्स के पास हैं। म्यूचुअल फंड ने 0% का इन्वेस्टमेंट किया है और अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन ने भी 0.20% का इन्वेस्टमेंट किया है, जो कि बहुत ही ज्यादा माइनर है और इसे 0% भी कंसिडर कर सकते हैं। अब फॉरेन इंस्टीट्यूशंस ने भी 0.50% का इन्वेस्टमेंट किया है, मतलब 1% का इन्वेस्टमेंट भी नहीं है। अब अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखेंगे ना तो आपको ये पता चलेगा कि रिटेल इन्वेस्टर्स ने 30% की इन्वेस्टमेंट की है और बाकी जो 16% के शेयर्स हैं वो अदर पार्टीज के पास हैं, क्योंकि कंपनी के शेयर सिर्फ प्रमोटर्स के पास हैं और रिटेल इन्वेस्टर्स के पास हैं। इससे एक साल पहले हम लोगों ने ऑर्चिड फार्मा के केस में ऐसा ही देखा था, कंपनी के प्रमोटर की होल्डिंग ज्यादा थी और इसी के साथ साथ सबसे ज्यादा होल्डिंग थी सेकंड नंबर पर वो थी पब्लिक के शेयर्स। अगर आप यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो बहुत ही ज्यादा चांसेस हैं कि यहाँ पर आपके शेयर्स में मैनिपुलेशन हो सकता है। इससे पहले हम लोगों ने बहुत सारे ऐसे केसेस में देखा है जहां पर कंपनी के शेयर्स की वैल्यू लगातार गिरते ही जाती है। किसी भी ऐसी कंपनी के शेयर्स में अगर आपको प्रॉफिट भी होता है तो ये सिर्फ स्क्रीन पर प्रॉफिट होता है। जब आप प्रॉफिट बुक करने जाएंगे तो आपके इन्वेस्टमेंट के स्टेक को सेल भी नहीं कर पाएंगे और यहाँ पर आपकी इन्वेस्टमेंट वैसी की वैसी रह जाएगी।
तो अगर आप atul auto के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो मैं डेफिनेटली आपसे यही कहूंगा कि दो महीने तक रुक जाओ, क्योंकि दो महीने के बाद ही पता चलेगा कि कंपनी के शेयर्स किस तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं। अगर यहाँ पर परफॉर्मेंस अच्छी होती है तो आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, लेकिन अगर परफॉर्मेंस अच्छी नहीं होती है तो आपको इस कंपनी के शेयर से दूर रहना है। तो आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं और होप करता हूँ कि आज की वीडियो का कंटेंट आपको वैल्यूबल लगा होगा। अगर आप स्टॉक market में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो demat account ओपन करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पर जाकर आप demat account ओपन कर सकते हैं और स्टॉक market में इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर सकते हैं। मैं आपको मिलूंगा अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए signing off, happy investing and good bye.